ओके, आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप फिनो पेमेंट बैंक का CSP लेके कितने बैंकों का Cash Deposit AEPS से कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ लोगों को नहीं पता कि Cash Deposit क्या होता है, तो उनको सबसे पहले बता दूं कि Cash Deposit जिस तरीके से आप AEPS से बैलेंस को विड्रॉल करते हैं, सेम तरीके से आप Cash Deposit भी कर सकते हैं। सिर्फ कस्टमर का मान लीजिए किसी भी बैंक अकाउंट में खाता है तो उसमें उसका आप आधार कार्ड नंबर एंटर करेंगे, बैंक को सेलेक्ट करेंगे और कितना डिपॉजिट अमाउंट आप करना चाहते हैं उसमें एंटर करेंगे और स्कैन फिंगर में क्लिक करेंगे तो जो है आप फिंगरप्रिंट लेके उसका खाते में पैसा को डिपॉजिट कर सकते हैं। जैसा कि मान लीजिए आप किसी खाते में अगर पैसा डिपॉजिट करेंगे तो आप क्या करते हैं, मनी ट्रांसफ़र करते हैं। बट मनी ट्रांसफ़र आप नहीं करने से भी आप Cash Deposit डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में कर सकते हैं। Cash Deposit में आपको कोई भी चार्ज नहीं लगता है, उल्टा आपको कमीशन दिया जाता है Cash Deposit में। तो यहाँ पर मनी ट्रांसफ़र आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आप cash deposit Fino payment bank का CSP को यूज़ करके कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कितने बैंकों का फिनो पेमेंट बैंक का CSP लेके Cash Deposit कर सकते हैं और उसमें आपको कितना कमीशन मिलेगा। तो वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें। अगर आप Online Service यूट्यूब चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हम लोगों के पास से फिनो पेमेंट बैंक का CSP लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें। A T M, C S P, banner वगैरह सारा कुछ हम लोगों के पास से आपको मिल जाएगा, किट वगैरह सारा कुछ आपको मिल जाएगा। तो अगर आपको फिनो पेमेंट बैंक का CSP चाहिए तो हम लोगों से आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करें, आपको CSP मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बता दूं कि अगर आप फिनो पेमेंट बैंक का CSP लेते हैं तो बहुत सारा सर्विस आपको मिलता है, साथ में आप बैंक अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं कस्टमर का, जो कि मार्केट में बहुत अभी डिमांड है बैंक अकाउंट ओपन करने का। तो आप फिनो पेमेंट बैंक का CSP लेके बैंक अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं, जो कि बहुत डिमांड है यहाँ पर अभी मार्केट में। तो इसका CSP लेके आप बैंक अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। और CSP का चार्ज हम लोगों के पास से अगर आप लेंगे तो दो हज़ार रुपये CSP का चार्ज देना होगा, जो कि आपके ही अकाउंट में एज ए सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा रहेगा, नॉन रिफंडेबल। ओके, तो दो हज़ार रुपीस आप ही के अकाउंट में जमा रहेगा, सिर्फ आईडी को एक्टिवेट करने के लिए आपको दो हज़ार रुपीस देना होता है। तो CSP लेने के लिए हम लोगों के साथ आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कितना बैंकों का Cash Deposit आप कर सकते हैं। तो टोटल अभी फिलहाल पंद्रह बैंक का Cash Deposit आप कर सकते हैं, जो कि लाइव फिनो पेमेंट बैंक में कर दिया गया है। आप स्क्रीन में देखिए पहले कौन कौन सा बैंक है। तो यहाँ पर है Airtel payment bank, Andhra Pradesh Gramin Vikas bank, A U small finance bank, Canara bank, ऐसे करके आप स्क्रीन में सारा लिस्ट देख सकते हैं। Indian post payment bank, J and K Gramin bank. तो यहाँ पर सारा बैंक अकाउंट दिया गया है, टोटल पंद्रह बैंक का लिस्ट है यहाँ पर। तो इन सारा बैंक का आप Cash Deposit कर सकते हैं।
आने वाले टाइम में और भी सारा बैंक का cash deposit Fino payment bank लेके आएगा। तो अब मैं अब मैं आपको बताता हूं कि इसमें आपको कमीशन कितना मिलेगा। तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं, अगर आप एक सौ एक रुपीज़ से लेकर के हज़ार रुपीज़ तक कैश डिपॉजिट करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी पैसा का कमीशन आपको जो है मिलता है। ऐसे करके अगर आप सात हज़ार से लेकर के दस हज़ार रुपीज़ तक कैश डिपॉजिट करते हैं तो आपको सात रुपीज़ का कमीशन दिया जाता है। स्क्रीन में सारा लिस्ट आप देख सकते हैं कितना अमाउंट डिपॉजिट करने में कितना कमीशन आपको दिया जाता है। तो यही कमीशन आपको दिया जाता है। और पंद्रह बैंकों का कैश डिपॉजिट अभी लाइव किया गया है। आने वाले समय में और भी बैंक अकाउंट का कैश डिपॉजिट लाइव किया जाएगा। तो यही था आ, कैश डिपॉजिट का कमीशन और कौन कौन सा बैंक में आप कैश डिपॉजिट कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो अपने तरफ से एक लाइक करें और फिनो पेमेंट बैंक का CSP लेके अच्छा खासा इनकम करने के लिए हम लोगों के साथ कॉन्टैक्ट करें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।